हाई फ्रेंड्स यह हमारे पास कुछ आज बल्फ है यह डेकोरेटिंग के लिए काम आते है जैसे कि दिवाली वगेरा जो गनपती हम लोग बिठाते है यह उसमें काम आता है तो फिर यह खराब हो चुका है लेकिन यह खराब नहीं होता है अगर आपके पास भी ऐसे है एक भ बल्फ है यह कलारफूल बल्फ है यह डेकोरेटिंग के लिए काम आता है और यह रोटेट करते रहता है और बहुत ही अच्छा यह लुक देता है लेकिन इसके अंदर का जो सरकीट है वो बनाने का थोड़ा तरीका जो है अच्छा नहीं होता है तैंगने का मतलब यह है कि इस जो बल्फ के अंदर जो assembling करते हैं लोग जो बनाने वाले होते हैं वो ठीक से ने बनाते हैं वो short कर तरीका इस्तिमाल करते हैं इसलिए ये सब जल्दी खराब होते हैं तो सबसे पहले ये जो है इसका मोटर खराब हो चुका है मैं इसको भी change कर दूँगा मेरे पास 4 पाचाई से light है सबसे पहले आप इसको open करके इसमें जो एक मोटर होता है इसे गुमाईए एक बार right गुमाईए राइड गुमाओगे तो red वाली LED जलीगी और left side में अगर गुमाओगे तो सबसे पहले यहाँ पर आप wiring देख सकते हो एक LED में यह है motor का wire और जो दूसरा वाला wire है वो है power supply उसमें से आता है circuit में से power supply उसमें से 9 voltage आता है और जहाँ पर एक LED है वहाँ पर 3 volt 3-3 volt सबको मिलते है तो left side अगर आप गुमाओगे तो दोनो light जलेंगे और मतलब कि यह सई है और इसका जो circuit है वो खराब है लेकिन हमें circuit इसका कैसे रिपेर करना है मैं आपको बताऊंगा circuit में दोस्तों होता है एक capacitor capacitor अगर फूला गिरिंग कलर का आप देख रहे हो उसे capacitor बोलते है capacitor अगर फूला होगा तो समतलब वो capacitor को आप चेंज कर दो और इसके अंदर एक transistor है transistor भी अगर transistor जल्दी इसमें का खराब नहीं होता है अगर बाइचांस इसमें लाइन के वज़े से खराब हो जाए तो आप transistor को चेंज कर दो यह 100% यह वर्क करेगा यह ट्रिक तो फिर इसमें का जो में लिए मोटर है जो एक मोटर उतुसरे में खराब था पहले वाले में उसमें मैं चेंज कर दूंगा भाद में और मेरे पास यह जो ileडी supply आ रहा है तो फिर यहां पर ये आपको power supply देना होका negative वाला हम लोग इसे negative ने बोलेंगे हम लोग इसे minus बोलेंगे तो फिर power supply का shoulder कर देना है आपको फिर ये led 9 होल्ड पर चलेगी क्योंकि ये 33 voltage की 3 led है और जो तो मोटर का वायर है आप कहा पर है आप देख सकते हैं ठीक सी इसमें देख लो अब इसके बाद यह वाला बल्फ हो गया है रिपेर तो दूसरा बल्फ है मेरे पास फ्लावर वाला तो फिर यह बहुत ही अच्छा है मुझे सबसे जादा अच्छा यही लगा इसमें मैंने इस जाने से घर पर रिपैर कर सकोगे हम लोग सेम प्रोसेस करेंगे एक बार राइट साइड में हम लोग इसा गुमाएंगे घ्रीन जाल रही है लेफ्ट में में गुमाओगे तो फिर दोनों वाले लेटी जल लेगी इसकी वायरिंग सही है और सरकीट भी अच्छा है इसका कोई दिकत नहीं है और वायर भी मैंने इसमें जोड दिया है यह वीडियो जादा बढ़ी ना हो तो इसलिए मैंने मैंने पहले से करके रखा था तो फिर यह है मेरे पास सबसे पहले वाला बल्फ जो के यह खराब था इसका मोटर यह मेरे पास दूसरा वाला बल्फ इसका सरकीट खराब है और इसका मोटर अच्छा है सरकीट अब देख सकते हो इसका खराब है यह बहुत ही पुराना बल्फ ह और इसका मोटर मैं जल्डी से चेंज कर लेता हूँ, मैं आपको इसमें मेरे पास चार बल्फ थे, तो फिर मैं इसमें तीन बल्फ मेरे पास मैंने इसे अच्छे कर लिये है, अब मैं इसको यूज कर सकता हूँ, ये मेरे पास दूसरा मोटर मैं इसके अंदर जैसा था, मैं व ऐसा बिठा ले रहा हूँ मोटर को चलाने के लिए तीन वोल्टेज लगते हैं मिनिमम चार वोल्ट फिर जो हमारी तीन वोल्टेज की एक LED है वहाँ पर हम मोटर का दोनों वार जोड़ेंगे क्योंकि तीन वोल्ट पर हमें अपरेट करना है आप समझ गए होंगे अब इसके बाद ये बल्फ जो है रिपेर हमने कर दिये है और ये शोटकर तरीका है बहुत आप इसको किसी भी इलेक्टोनिक दुकान पर मत दिखाईएगा वो लोग यादा पैसे लेते है ये जो बल्फ है कम से कम 90 रुपे या फिर 80 रुपे में आसानी से मार्केट में मिलता है रिपेर करने जाओगे तो आपको इलेक्टोनिक वाला कम से कम 40 या फिर 50 रुपे वो मांगेगा तो आपके पास इन दोनों में से कौन सा बल्फ है मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो आपको कैसी लगी लाइक जरूर किजिएगा इसको मैं टेस्ट करके दिखा रहा हूँ AC करन पर ये AC करन पर वर्ट करता है आप इसे चाहो तो 5 वोल्ट चारजर फे भी इसे अपरेट कर सकते हो लेकिन अगर आपको आता हो तो उससे कर सकते हो या फिर बिल्कुल विर आपको नई इसमें समझेगा इसका लुक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा और चलिए फिर मिलते है दूसरे नेक्स्ट वीडियो में इसे मोबाइल चार्जर से कैसे ऑपरेट करना है या फिर किसी भी बैटरी से कैसे ऑपरेट करना है मैं बात में इसका वीडियो बनाऊंगा लेकिन उससे पहले आप नीचे कमेंट ज़रू करो कि हाँ हमको ऐसी वीडियो चाहिए तो फिर चलिए मिलते है किसी और दूसरे वीडियो में वैसे भी इलेक्टोनिक के बारे में मैं वीडियो जालते रहता हूँ जैसे कि प्रोजेक्ट और सरकिर बोल्ड के उपर तो चैनल अच्छा लगो तो सब्सक्राइब ज़रू करो और पहले आप वीडियो चैनल में जाकर देखो वीडियो को लाइक मेरे जरूर किजिएगा